नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे HPSSC का प्रीवियस पेपर। जो HPSSC का प्रीवियस पेपर है इसका हम इंडिया जीके का सेक्शन जो है वो डिस्कस करेंगे और इंडिया जीके का सेक्शन डिस्कस करेंगे और हम स्टार्ट करेंगे आज हिस्ट्री के सेक्शन से, ताकि आपको आपके आने वाले एग्जाम्स में हेल्प मिल सके। पिछले कल हमने एचपी जीके का सेक्शन डिस्कस किया था। क्वेश्चन नंबर एट से हम स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर पूछा गया है first use of handmade pottery appears during which age. तो किस काल के दौरान जो था वो हस्त निर्मित मृत भांड का सर्वप्रथम उपयोग किया गया था। तो कौन सा ऐसा पीरियड था जिस पीरियड के दौरान जो था वो सबसे पहली बार जो था वो हैंडमेड पोट्री का यूज़ किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option C Neolithic age. Neolithic यानी कि नव प्रस्तर काल जो था इसके इस एज के दौरान जो था वो हैंडमेड पोट्री का यूज़ किया गया था। अगर एजेस की बात करें तो अलग अलग एजेस हैं, पैलियोलिथिक एज है, मेसोलिथिक एज है, मेसोलिथिक एज है, चैल्कोलिथिक एज है और नियोलिथिक एज है। अगर स्पेसिफिक रूप से बात की जाए नियोलिथिक एज की तो इस एज के दौरान क्या क्या हुआ। देखो इस एज के दौरान जो था वो पशुओं को पालतू बनाना भी स्टार्ट हो गया। इसमें कृषि जो था वो कृषि के बारे में भी काम किया जाने लगा। इसमें जो था वो पत्थर के औजार भी आ गए थे और मृत भांड यानी कि हैंडमेड पोइट्री ये भी जो था यहाँ पर प्रचलन में आई। तो ये सब आपने याद रखना है नियोलिथिक एज के बारे में, ये इंपॉर्टेंट है नियोलिथिक एज के बारे में। अच्छा, आपने सुना होगा भीमबेटका की गुफाएं। भीमबेटका की गुफाएं कहाँ से संबंधित हैं? ये जो है ये मध्य पाषाण काल से संबंधित हैं। तो ये भी आप याद रखिए कि ये गुफाएं किससे संबंधित हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, यहाँ पर पूछा गया है Vedas are divided into how which of the following. तो वेदों को निम्नलिखित में से किस में विभाजित किया गया है। अगर वेदों की बात की जाए कि वेदों को किस में विभाजित किया गया है तो फाइनल आंसर की के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन को वैसे तो स्क्रैप कर दिया गया है, तो इसके बारे में हम डिस्कस नहीं कर सकते क्योंकि स्क्रैप कर दिया गया है जब फाइनल आंसर के अकॉर्डिंग, तो एडिशनल क्यों हम कुछ ऐड करें। अगला क्वेश्चन है टेन क्वेश्चन। तो यहाँ पर पूछा गया है the capital of Surasena Mahajanapada was at which place. तो ये जो सूरसेन महाजनपद था इसकी राजधानी कहाँ पर स्थित थी। अगर हम महाजनपदों की बात करें तो देखो महाजनपद इंपॉर्टेंट है और हमने पहले भी इनकी कैपिटल्स जो है वो डिस्कस की है। अब यहाँ पर स्पेसिफिक रूप से पूछा गया है सूरसेन महाजनपद, तो इसकी राजधानी कहाँ पर थी? मथुरा में इसकी राजधानी थी, मैंने कई बार आपको बताया है। और भी हम यहाँ पर बात करेंगे इंपॉर्टेंट महाजनपद महाजनपद और उनकी कैपिटल्स की। स्टार्ट करते हैं कौशाम्बी से। कौशाम्बी किसकी राजधानी थी? तो देखो कौशाम्बी जो था वो वत्स की राजधानी थी। वत्स आपको महाजनपद याद रखना है, वत्स की महाजनपद राजधानी थी कौशा ये कौशाम्बी। वैशाली की बात करें तो वैशाली किसकी राजधानी थी? वैशाली वज्जी महाजनपद की राजधानी थी। वज्जी महाजनपद आपको याद रखना है। और उसी तरह तक्षशिला की बात की जाए कि तक्षशिला किसकी राजधानी थी? तक्षशिला जो था वो गांधार महाजनपद की राजधानी थी। तो ये चार आपको इंपॉर्टेंट महाजनपद और उनकी कैपिटल्स के बारे में पता चला। ये इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो ये आपको याद भी रखना है साथ में। आगे पूछा गया है क्वेश्चन नंबर इलेवन में, यहाँ पर पूछते हैं the fourth Buddhist council took place during the royal patronage of which of the following. ये जो चौथी बौद्ध संगीति हुई थी ना, ये किसके संरक्षण के दौरान हुई थी, किस, किसके राजसी संरक्षण के दौरान हुई थी, किसने इसको संरक्षण दिया था? तो ये हुई थी कनिष्क के संरक्षण के। कनिष्क ने इसको संरक्षण दिया था, ये आपको याद रखना है।
यहाँ पर क्या पूछा गया है? यहाँ पर पूछा गया है चौथी बौद्ध संगीति। चौथी का मतलब ये हुआ कि इससे इससे पहले तीन और संगीतियाँ जो था वो हुई थी। तो पहली संगीति कब हुई थी? तो अजातशत्रु के कार्यकाल के दौरान पहली संगीति हुई थी। और अगर दूसरी संगीति की बात करें तो दूसरी संगीति का किसके कार्यकाल के दौरान हुई थी? तो कलाशोक के कार्यकाल के दौरान दूसरी संगीति हुई थी। तीसरी संगीति की बात करें तो तीसरी संगीति जो था वो अशोक के कार्यकाल के दौरान हुई थी। और चौथी संगीति तो आपको पता चल गया कि कहाँ, किसके कार्य, किसने इसको संरक्षण दिया था, कनिष्क ने दिया था। कनिष्क भी आप याद रखिए। तो इन चार संगीतियों के बारे में याद रखना है कि ये किस किस के कार्यकाल के दौरान हुई। और अगर हम बुद्धिज़्म के बारे में जानें तो महात्मा बुद्ध के बारे में थोड़ा सा रिवाइज मैं आपको करवा देता हूँ। महात्मा बुद्ध का जन्म जो था वो लुम्बिनी में हुआ था। इनकी मृत्यु जो था वो कुशीनगर में हुई थी। इनके बचपन का नाम जो था वो सिद्धार्थ था। तो ये तीन क्वेश्चंस महात्मा बुद्ध से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इनको भी याद रखिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए, यहाँ पर क्या पूछा गया है? यहाँ पर पूछा गया है the most famous Indo Greek ruler was. तो सबसे प्रसिद्ध जो इंडो ग्रीक शासक था वो कौन सा था? भारतीय ग्रीक शासक जो सबसे प्रसिद्ध था वो था मिनांडर। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का ऑप्शन है सही आंसर है मिनांडर। अब ये सबसे इंपॉर्टेंट था, सबसे फेमस था। तो अगर हम कुछ और भी यहाँ से जानें, अगर आपको ज़्यादा नहीं तो थोड़ी सी नॉलेज यहाँ से होनी चाहिए। मिनांडर के बारे में थोड़ी सी नॉलेज होनी चाहिए। देखो, मिनांडर एक इंडो ग्रीक शासक था। इसने जो था क्या किया था, ये जो था ये बाद में बुद्धिज़्म में कन्वर्ट हो गया था। इसने बौद्ध धर्म को धारण कर लिया था, एक तरह से आप ये कह सकते हैं। तो इसने जो था बौद्ध धर्म को अपनाया। अब क्वेश्चन पूछा जाता है कि ऐसा कौन सा फेमस इंडो ग्रीक शासक था जिसने बुद्धिज़्म को एम्ब्रेस किया था, तो वो कौन सा था? वो था मिनांडर। मिनांडर याद रखिए। दो क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं, तो दोनों के दोनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। आगे देखिए पूछा गया है Ajanta painting belong to which period. जो अजंता की चित्रकला है ये किस काल से संबंधित है? अगर अजंता पेंटिंग की बात करें तो ये गुप्ता काल से संबंधित है। गुप्ता पीरियड ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। अब गुप्ता पीरियड से संबंधित है अजंता पेंटिंग। अजंता के बारे में पहले आपको क्या जानना है कि ये जो अजंता है हिमाचल में कैसे इसको जोड़ा जा सकता है, तो हिमाचल की जो ताबो मोनेस्ट्री है उसको अजंता ऑफ हिमालयस भी कहा जाता है। ताबो को अजंता ऑफ हिमालयस कहा जाता है। और अगर हम बात करें अजंता गुफाओं की, तो अजंता की गुफाएं भी हैं, ये कहाँ पर हैं? ये महाराष्ट्र में पड़ती हैं। महाराष्ट्र में पड़ती हैं अजंता की गुफाएं। और इसके बारे में एक और इम्पोर्टेंट बात आपको याद रखनी है कि अजंता की गुफाएं जो था ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में भी शामिल की जा चुकी हैं। तो कब इनको यहाँ पर शामिल किया गया था? यूनेस्को की हेरिटेज लिस्ट में 1983 में इनको यहाँ पर शामिल किया गया था। तो ये भी आपने याद रखना है। तो तीन चार क्वेश्चन जो भी अजंता से रिलेटेड बनते हैं वो सभी याद होने चाहिए आपको। फोर्टीन में पूछते हैं Jizya was a tax by. Jizya एक कर था। ये देखो जाजिया कर था ना, ये अगर इसके बारे में हम बात करें, मैं डिटेल से समझाता हूँ आपको।
ये हिंदुओं के ऊपर टैक्स लगा दिया जाता था। तो हिंदुओं के ऊपर टैक्स क्यों लगाया जाता था? जब हिंदू जो हिंदू जो थे वो तीर्थ यात्रा पर जाते थे तो उस टाइम उनके ऊपर ये टैक्स लगा दिया जाता था। ठीक है, बाद में अकबर के कार्यकाल के दौरान इस टैक्स को हटा भी दिया गया था। परंतु अगर हम इस क्वेश्चन में बात करें तो इस क्वेश्चन को फाइनल आंसर की के अकॉर्डिंग स्क्रैप कर दिया गया है। ठीक है, तो स्क्रैप कर दिया गया है। बाकी मैंने बेसिक आपको इस टैक्स के बारे में बता दिया गया है कि ये किस तरह का टैक्स था, कैसे कैसे किसने इसको हटाया और किस चीज़ के ऊपर ये लगाया जाता था। तो अब ध्यान रखिएगा कि जाजिया कर जो है वो किसने हटाया था, किसने इसको एबोलिश कर दिया था, अकबर के द्वारा जो था वो इस, इसको जो था वो समाप्त कर दिया गया था, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या दिया गया। आगे दिए पूछते हैं ये, यहाँ पर पूछा गया है the Bahmani kingdom of Deccan was founded by which of the following. ये जो किसके द्वारा जो था वो दक्षिण में बहमनी राज्य की स्थापना की गई। जो बहमानी किंगडम था इसकी स्थापना किसने की थी? तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की बात करेंगे तो इसकी स्थापना की थी हसन गंगू के द्वारा। ये क्वेश्चन ना क्लरिकल के एग्जाम में दो तीन बार पूछा गया है, तो यह ध्यान रखिएगा कि क्लरिकल का कोई एग्जाम आगे आएगा या फिर HPSSC का कोई भी एग्जाम आता है ना तो उसमें डेफिनेटली आपको यहाँ से हेल्प मिलेगी। तो बहमानी किंगडम आपको पता चला कि इसकी स्थापना किसने की थी, हसन गंगू ने की थी। यहाँ पर एक और नाम दिया गया है सालुव नरसिंहा। सालुव नरसिंहा ने जो था वो किस वंश की स्थापना की थी? तो एक सालुव वंश हुआ करता था, सालुव वंश की स्थापना की थी नरसिंह सालुव ने। इसको कहीं पर नरसिंह सालुव भी लिखा जाता है, ये याद रखिए। और अगर हम बात करें हरिहर और बुक्का की स्थापना बात करें तो संगम वंश की स्थापना जो था वो हरिहर और बुक्का के द्वारा की गई थी। हरिहर फर्स्ट और बुक्का के द्वारा इसकी संगम वंश की स्थापना की गई थी। तो ये आपने संगम वंश के बारे में भी याद रखना है, सालुव वंश के बारे में याद रखना है, बहमानी किंगडम के बारे में याद रखना है, ये सब इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर क्या पूछा गया है, which bhakti saint was contemporary of Shivaji. तो कौन सा भक्ति संत जो था वो शिवाजी का समकालीन था? तो अगर शिवाजी के समकालीन भक्ति संत की बात करें तो वो तुकाराम था। तुकाराम ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। तुकाराम के बारे में हमने लास्ट वीडियो में या फिर उससे पहले एक क्वेश्चन पढ़ा था। क्या पढ़ा था कि देखो तुकाराम ने एक तो शिवाजी का समकालीन था और तुकाराम ने जो था वो हिंदू मुस्लिम एकता के ऊपर भी जो था वो बला बल दिया था। ये हिंदू मुस्लिम एकता के एकता को जो था वो एक साथ लाना चाहता था। उसी तरह यहाँ पर रामानुज भी ऑप्शन में दिया गया। तो रामानुज की अगर बात करें तो रामानुज, रामानुज के शिष्य का क्या नाम था? रामानंद जो था इनके शिष्य का नाम था। कबीर ऑप्शन में दिया गया है। तो कबीर के गुरु का क्या नाम था? कबीर के गुरु का नाम था रामानंद। याद रखिएगा कबीर के गुरु हो गए रामानंद और रामानंद के गुरु हो गए रामानुज। ये आपको ध्यान रखना है। मैंने लास्ट वीडियो में भी ये डिटेल से ऐसे ही आपको बताया था। तो अगर आप डेली वीडियोस देखते हैं ना तो ये चीज़ें तो आपको टिप्स पर अभी तक याद हो गई होंगी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। यहाँ पर पूछा गया है the second battle of Panipat took place in which year. Panipat का दूसरा जो युद्ध हुआ था, द्वितीय युद्ध हुआ था, वो कब हुआ था? 1556 में हुआ था। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। अब 1556 में पानीपत का दूसरा युद्ध हुआ था। ठीक है, हम बैटल्स की बात करें पहले तो आपको कमेंट करके बताना है कि तराइन का पहला युद्ध कब हुआ था, तराइन का दूसरा युद्ध कब हुआ था, पहले युद्ध में किसकी जीत हुई थी और दूसरे युद्ध में किसकी जीत हुई थी। ये देखो मैंने हिस्ट्री में कई बार आपको बताया है, बलोखरा का जब हमने पार्ट फोर डिस्कस किया था तब भी मैंने आपको बताया था कि ये जो है किस तरह से चला था तराइन का पहला और पहला और दूसरा युद्ध। तो आपको कमेंट करके ये बताना है। बाकी देखिए पानीपत का पहला युद्ध कब हुआ था, 1526 में हुआ था। पानीपत का दूसरा युद्ध 1556 में हुआ था। पानीपत के तीसरे युद्ध की बात करें कि तीसरा युद्ध इसका कब हुआ था पानीपत का, तो 1761 में, 1761 में पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ था। 1764 में कौन सा युद्ध हुआ था, 1764 में जो था वो बक्सर का युद्ध हुआ था। बक्सर का युद्ध 1764 में हुआ था। एक युद्ध था जो प्लासी का युद्ध था, 1757 में जो था वो प्लासी का युद्ध हुआ था। तो ये सब युद्ध जो है आपको इस तरह से याद रखने हैं क्योंकि हम इनको रिवाइज करते रहते हैं तो ये ऑब्वियसली आपके माइंड में सेट हो गए होंगे। एक और इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट बात, जो बलोखरा के हम पार्ट डिस्कस कर रहे हैं तो पार्ट फोर में टारगेट रखा था कि एक हज़ार लाइक जब पूरे हो जाएंगे तो पार्ट अगला जो है इनके पार्ट फाइव डिस्कस किया जाएगा। तो अभी तक जब पाँच नौ सौ लाइक से अधिक हो चुके थे, होपफुली आप एक हज़ार लाइक जल्दी ही पूरे कर देंगे और जल्दी ही ये पार्ट जो है वो डिस्कस किया जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, एटीन क्वेश्चन, यहाँ पर क्या पूछा गया है, एटीन क्वेश्चन में पूछते हैं real name of Sher Shah Suri was. तो शेरशाह सूरी का वास्तविक नाम क्या था? शेरशाह सूरी ये एक इम्पॉर्टेंट पर्सनैलिटी थी, इसने काफ़ी कंस्ट्रक्शन जो था वो करवाई थी। मैं बताऊंगा कैसी कंस्ट्रक्शन है। पहले इसके ओरिजिनल वास्तविक नाम की बात करते हैं तो इसका वास्तविक नाम था फरीद। फरीद इसका वास्तविक नाम हुआ करता था। अच्छा, फरीद इसका वास्तविक नाम हुआ करता था। अगर हम एक और बात करें कि शेरशाह सूरी का जन्म कब हुआ था, तो इसका जन्म जो था वो 1472 में हुआ था और बैजवाड़ा जो कि होशियारपुर में कहीं आसपास पड़ता होगा वहाँ पर इनका जन्म जो था वो हुआ था। और इनको फिर बाद में शेर खां की उपाधि भी दी गई थी। तो ये भी याद रखिएगा कि शेर खां की उपाधि भी इन्हीं को दी गई थी। तो इनकी कंस्ट्रक्शन की बात हम कर रहे थे कि इन्होंने बहुत सारी कंस्ट्रक्शन करवाई थी। कौन कौन सी ऐसी कंस्ट्रक्शन कंस्ट्रक्शन थी जो इनके द्वारा करवाई गई थी? देखो इनके द्वारा जो कंस्ट्रक्शन करवाई गई थी उनमें इन्होंने सड़कें बहुत ज़्यादा बनवाई, इन्होंने जो था वो भवनों का निर्माण करवाया, इन्होंने जो था वो सरायें बनाई लोगों को रहने के लिए। अगर हम इंपॉर्टेंट सड़कों की बात करें तो जीटी रोड, जिसके बारे में आप सुनते हैं, जीटी रोड का नाम आपने सुना होगा, जिसको ग्रांड ट्रंक रोड भी कहा जाता है। इसका निर्माण जो था वो शेरशाह के द्वारा करवाया गया था। शेरशाह सूरी ने जो था वो इसका निर्माण जो था वो करवाया था। शेरशाह सूरी ने जो था वो पुराने जो सिक्के हुआ करते थे, जो बहुत पुराने हो चुके थे, उनके स्थान पर जो था वो नए सिक्के चलाए थे। एक तो इन्होंने रुपया चलाया था जो शुद्ध चा, चांदी का सिक्का हुआ करता था, और एक इन्होंने दाम चलाया था। दाम का जो था इसे ऐसा हिसाब था कि, कि तांबे का सिक्का हुआ करता था। तो इस तरह के सिक्के भी इन्होंने चलवाए थे। और इनके कार्यकाल के दौरान जो था वो टकसालाएँ भी हुआ करती थी। टकसालाएँ किसको कहते हैं? जहाँ पर सिक्कों सिक्के बनाए जाते हैं। जब हुमायूं यहाँ पर शासन करता था भारत पर, तो हुमायूं के साथ इनकी लड़ाई भी हुई थी। फिर हुमायूं को इन्होंने हरा दिया था और कुछ टाइम तक इन्होंने यहाँ पर शासन भी किया था।
तो ये आप याद रखिए। आगे क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर 19 में यहाँ पर पूछते हैं which of the following invented Gurmukhi Lipi script. ये जो गुरुमुखी लिपि, लिपि, गुरुमुखी लिपि है इसका आविष्कार किसने किया था? तो गुरुमुखी लिपि की अगर हम बात करें कि इसका आविष्कार किसने किया था, तो ये आविष्कार किया गया था गुर्जुन गुरु अंगद जी के द्वारा। गुरु अंगद जी थे जिन्होंने गुरुमुखी लिपि का जो था आविष्कार किया था। गुरुओं के बारे में हमने एक और क्वेश्चन जो था वो लास्ट वीडियो में पढ़ा था। क्वेश्चन हमने पढ़ा था कि नवंबर महीने में जो है वो किस गुरु का जो डेथ हुई थी और जिसको शहीदी दिवस के रूप में मनाया जाता है, तो वो गुरु तेग बहादुर जी के बारे में हमने पढ़ा था। नवंबर महीने में इनकी डेथ हुई थी और इसको शहीदी दिवस भी कहते हैं, शहीदी दिवस के रूप में भी इसको मनाया जाता है। अगर देखिए हम बात करें गुरुओं के बारे में, तो उससे पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, अगर टेलीग्राम पर आपने हमें अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो इस तरह से सर्च कीजिएगा at the rate all exam thirty one, आपको हमारा टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा। वहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट क्विजीज मिल जाएंगे, इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन, वीडियोज़, एडवर्टाइजमेंट सब कुछ आपको टाइम टू टाइम प्रोवाइड हम करवाते रहते हैं। इन क्वेश्चंस का क्विजीज भी आपको जल्दी ही वहाँ पर प्रैक्टिस करने को मिल जाएगा, यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन उठा के। तो अभी बात करते हैं गुरुओं के बारे में। गुरुओं की बात कर रहे थे, गुरु नानक देव की सबसे पहले बात करते हैं। तो सिख धर्म के प्रवर्तक कौन थे? ये थे गुरु नानक देव। गुरु अंगद के बारे में हमने जाना कि गुरुमुखी लिपि के जनक ये थे। उसके बाद गुरु अर्जन देव हैं। गुरु अर्जन देव जी की बात करें तो इन्होंने गुरु ग्रंथ साहिब का आकलन भी किया था। संकलन किसने किसने किया था? तो गुरु अर्जन देव जी ने जो था वो गुरु ग्रंथ साहिब का संकलन किया था। अगर गुरु गोविंद सिंह जी की बात करें तो इन्होंने जो था वो खालसा पंथ की स्थापना की थी। तो ये आप इनके बारे में याद रखिए। और जो नया चैनल हमने इंट्रोड्यूस किया है जहाँ पर हम हिमाचल की स्मॉल स्टोरीज डिस्कस करते रहते हैं, पिछले कल हमने चंबा डिस्ट्रिक्ट की स्टोरी डिस्कस की थी, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, न्यू चैनल करके उस पर आप हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। वहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट वीडियोस जो हैं हम टाइम टू टाइम देते रहते हैं हिमाचल की स्मॉल स्टोरीज़ के रूप में, तो हिमाचल की काफ़ी नॉलेज वहाँ से मिल जाएगी। आज की वीडियो में इतना ही काफ़ी है। So that's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.